Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. धे良ž सारी महबत आपके लिए धे Wayड प्यार का आप लोग के अच्छी हैं दूा से बहुत अच्छी। kommt नए अच्छी। आप भी मस्ते कीजिये और धे जिए दुआ Scholz के आपके पहर के लिए। लेकिन आज मैं कुछ बात को लेकर आई हूँ हमारी हुजूर के बारे में कि कुछ बात को लेकर आई हूँ कुछ बात को लेकर मैं शेयर करना जाओंगे आप लोग के साथ में लेकिन सबसे पहले उस मालिक के शान पर एक बात किया कि मेरे हिस्से से ज्यादा तूने मेरी ठाल में परोसा है कितनी भी मुश्किल आए मौला मुझे तुछ पर परोसा है लेकिन चीन कर खाने वाले का कभी पेट नहीं बढ़ता और बाट कर खाने वाला कभी भूका नहीं रहता बाट कर खाने वाला कभी भूका नहीं रहता लेकिन कुछ लोग ये कह जाते हैं कि अगर नमा मैं यह ही जाए कि बांते जाब्चा कि अब online में अधिन कि आई पने जैसा है हमारे चाहीं हम लोग आधमी हम लोग आधमे हम मारें साया है क्迎 काarten्म और लगे busy lazari होता खुदा ने इसलिए रखा नहीं साया महम्मद का जो लोग नभी को अपने जैसा कहते हैं उनके लिए कहना है मैं मानते हूं नभी आपके जैसा एक शर्थ पर कौंची शर्थ के चांद को टुक्रे करके दिखाओ फिर कहना अपने जैसा और डूबा हुआ सूरज बुलव आपके तो दुनिया के अंदर बाहर नहीं दुनके पास पैसा वहारम से जा सकते हैं मक्का मदिना तो उनके लिए कहना है कि मक्का मदिना जाना आना फिर जाना कोई कमाल नहीं आर्शि पे जा कर वापस आओ फिर कहना अपने जैसा लेकिन हिंदुस्तान को सबसे important बात यह ह कि हिंदुस्तान को सबसे जो जरूरी क्या चाहिए हिंदुस्तान को एक्ता की जरुत है हम लोग एक्ता में रहेंगे तो सब कुछ मुम्किन है दुनिया में सब हो सकता है एक्ता में तो क्या कहना है कि तोड़े कोई ये फूल तो गुल्दान रो पड़े और उसके साथ साथ ये संतान रो पड़े, ऐसे फसा बनाओ मेरे देश वासियो, हिंदू का घर जले तो मुसल्मान रो पड़े, लेकिन जरूरत सजदा करवाते, इबादत कौन करता है, अरे क्या हुआ तेरे माथे पर है ये सजदों के निशान, कोई ऐसा सजदा भी कर, जो जमीन पे निशान छ पड़े तो पुतले भी पहनते हैं दुकानों में, किसी को नाचिस नहीं समझना चाहिए, क्योंकि पानी कितना ही गंदा क्यों नहीं हो, आग बुजाने के काम आते हैं, लेकिन क्या कहना है, ये कहना कि कुछ लोग ये कह जाते है, कि हुसेन तरस गई थे पाने के लिए, मै अरह Billy Star अगर शर ना देते थे नभी को पिसर तो सारी दुनिया यिजिद हो जाती। सारी दुनिया यिजिद हो जाती। लेकिन शुक्छ भी जहुँत attra इसे क्या बात करना है। नोभ एंजितके हम लोग अमीरें, हम लोग अमीर के लोग उसार भात खनेंगे। लेकिन उनको कहिना है कि ना देख के हसना कभी फुटपात के फकेरों को फिर बताना के गरीबी किदर से आई है और किसी के फका कशिमे तंजना करना क्योंकि शाहिम अदिना के घर से आई है ये मिटी के बरतर ये टूटी चटाई एकारस नादान क्या देखता है गरीबी तो मेरे महम्मद के घर में पली थी तो मेरे घर के सामान क्या देखता है गरीबी मेरे महम्मद के घर में पली थी तो मेरे घर के सामान क्या देखता है लेकिन फिर दो को सरे हश्र समालेंगे महम्मद कमली में गरीबों को चुपा लेंगे महम्मद उम्मत को जहन्म से बचा लेंगे महम्मद डालेंगे खुदा और निकालेंगे महम्मद कितने प्यारी बात कि डालेंगे खुदा और निकालेंगे महम्मद लेकिन हमारे हुजूर क्या है कि हुबहु शकल में इंसान नजर आते हैं वो सादे कपड़ों में भी जिशान नजर आते हैं कुछ बड़े होकर भी लगते हैं जैसे फकीर हमारे सरकार तो चटाई पर भी सुल्ता नजर आते हैं लेकिन अल्ला रसुल की मिज़कुछ गहरी बात के लबों पे तबस्म निगाहों में बिजली कियामत कहीं से चली आ रही है खुदा के लिए अपनी नजरों को रोको मेरे दिल के दुनिया लुटी जा रही है मेरे दिल के दुनिया लुटी जा रही है क्योंके गए पर्दे में जब शाहि आरब तो सर नजर आया अरब का एन का परदा हटा तो रब नजर आया क्योंकि बलगल उला वे कमाल ही कश्वत दुजा वे जमाल ही हसना जमी वो खिसाल ही सलू अलेह वालही चाहती हूं उसको जिसका कोई जवाब नहीं ये इंतखाब कोई मामूली इंतखाब नहीं कसम खुदा की खुदा भी यही कह रहा है आई नभी मेरा जबाब तो तु है पर तेरा कोई जबाब नहीं मेरा जबाब तो तु है पर तेरा कोई जबाब नहीं लेकिन दुनिया जुकी है यजिदों के सामने किसी की नहीं चलती नसीबों के सामने अरे हरिये अर्दसला का कुछ तो ख्याल करो गूगल नहीं चलेगा फरिष्टों के सामने गूगल नहीं चलेगा फरिष्टों के सामने लेकिन कौन किसी के दुख के लिए रोता है सबको अपने ही किसी गम में रोना है कैसे के जरूरत सजदा करवाती अबादत कौन करता है अरे क्या हुआ तेरे माथे पर है ये सजदों के निशान कोई ऐसा सजदा भी कर जो जमीन पे निशान छोड़ जाए कोई ऐसा सजदा भी कर जो जमीन पे निशान छोड़ जाए लेकिन मैंने का किसी को नाजित नहीं समझना चाहिए एक शेर मुझे याद आ गई गालिब शायर इंटरनेशनल शायर आपलो जानते हैं वो कहते हैं कि हाथों के लखीरों पे मजज़ा ऐ गालिब क्योंकि नसीब उनके भी होते हैं जिनके हाथ नहीं होते है हमारे राइगंजSpabe में खुछ दिन पहला अंदोलन हुा था कि हिंदू मुसलमान को लेकर में उनको ले कहना चाहूंगी कि ऐसी हम लोगी करते हैं जो हिंदू रहे हैं जो हिंदू की ब्यार को प्यारी हैं मुसलमान ऐसा नहीं है कि तोड़े कोई फूल तो गुलदान रो पड़े उसके साथ साथ ये संतान रो पड़े ऐसे फसा बनाओ मेरे देश वासियों हिंदू का घर जले तो मुसल्मान रो पड़े ऐसे फसा बनाओ और हिंदुस्तान को सबसे ज़रूरत एकता कि मैं बार-बार ये ठीक कि किमारे खुआनाओं घरूर और हुरूर को उनसाओ करते हैं उनके ये जवाद था कोई कि हम लोग सुने मुसल्मान ये हम लोगा उम्मती है । मैं मुसल्मान जननत में जानें सक्ते अब मैं ऐसा क्यों कहरी हूं जब्के लच भ्षून Ск swords कर को छा आप तुमसल्मान पहले जन्नत में जाएंगे